अर्चनी वन्नी संसमाज धर्म पेमी सज्जनों स्रद्ध मूर्थी माताओं प्यारे बच्चों साथ द्विशी ससंग समारों काज प्रथम दिन बड़े सोभाग की बात है इस ग्राम परसुली में हमेशा सतसंग प्रोग्राम का यवजन होता रहा है और कहीं न कहीं से संतों का आगमन होता आ रहा है इस बार मेरा सौभाग्या है आप सबने मुझे आउसर दिया है आप सब के पीछ मैं भी आप लोगों से जो कुछ सीखा हूँ और संतों के समा से जो कुछ पाया हूँ वही आप सब के बीच रखने का प्रयास करूँगा आज सतसंग का प्रथम दिन है लगातार साथ दिन तक अलग-अलग विशियों पर थोड़ी-थोड़ी चर्चा करेंगे मनुष्य जन्म हुआ है इसका महत तो क्या है बच्चों को संसकार कैसे देना चाहिए बुढ़ापा सार्थक कैसे हो घर स्वर्ग कैसे बने मनुष्य के केंद्र में क्या है जीवन का उत्थान और पतन कैसे होता है अच्छा जीवन क्या है और बिगड़ा जीवन क्या है क्या इस दुनिया में देवी देवता है क्या इस दुनिया में अल्ला परमातमा खुदा गाड़ इश्वर है या नहीं है यदि है देवी देवता तो कहा है अन्य कई विशियों पर थोड़ी थोड़ी रोज चर्चा करेंगे हम सब का जीवन बहुत ही सुन्दर जीवन है इसको कैसे सजाना है कैसे समारना है आपके हाथों में जब कोई कुमार मिट्टी लेता है तो उसको किस रूप में अकार देना है चाक और घड़े के अनुसार से मिट्टी के अनुसार से कच्चा मिट्टी को कैसा अकार देना है कुमार के उपर होता है लेकिन वही मिट्टी पक जाने के बाद में उसको अकार नहीं दिया जा सकता और अकार देना चाहेंगे तो तूट जाएगा फुट जाएगा लेकिन अकार में परिवर्तित नहीं हो सकता बच्चों को संसकार कब से दिया जाना चाहिए बच्चों को संसकार बच्चे के जन उत्तर प्रस्न दाता ने कहा बच्चों को संसकार कब से देना चाहिए उत्तर दाता ने कहा बच्चों को संसकार बच्चे के पैदा होने के 20 वर सपूर्व देना शुरू कर देना चाहिए कैसे इस पर और विश्री चर्चा करेंगे अन्य दिनों में इसको मैं बता दूँ जैसे हम बच्चे चाहते हैं उस होने वाले माबाप को ऐसे संसकारित करना शुरू कर दो आपके बच्चे 100% संसकारी होंगे इसके बाद भी बच्चे 8% संसकारी नहुवे तो उसका करम उसका भाग्या वोचाने लेकिन आप अपने ओर से ऐसी कोई कृिकलाप ना हो आपके जीवन में ऐसा कोई परिवर्तन ना हो जिसके वजह से आपको पस्यताव करना पड़े जिसके वजह से आपको ग्रानी हो का हरास करता चला गया मुझे जीवन को जिस गती से उठाना चाहिए था मैंने जीवन को विसी गती से नहीं उठा पाया मैंने सिर्फ धन द्रब्य इकठा किया गाड़ी घोड़ा इकठा किया परिवार बढ़ाया लेकिन क्या मुझे जीवन में सांती मिली है और सांती मिली त किस काम का ये सारे धंद्रव्य, सारे परिवार, सारे धंदवलत, क्या काम का है, मनुष्य के केंद्रा में सांती है, क्या वो सांती के लिए काम करते हैं हम, सांती के लिए यदि काम नहीं किये, तो हमारा सारा, क्रिया कलाब, सारा, तेरे मेरे की लड़ाई, ग्यान, सब धरा क धरा रहा जाएगा सब धरा का धरा रहा जाएगा इसलिए सरीर की अर्थी उठने से पहले सरीर से अर्थ निकाल ले और जीवन की चीता जलने सरीर की चीता जलने से पहले जीवन में मांसिक चिंताओं को जला ले ये आपके हाथों में आपके हाथों में आपके जीवन को उठाना आपके हाथों में है बहुत बड़ा आदमी बनना भी आपके हाथों में है लेकिन किसी किसी भाग्यसाली व्यक्ति बनते हैं लेकिन अच्छा आदमी बनना हर व्यक्ति के भाग्य में हर व्यक्ति के मस्तक में रेखा में लिखा है कि आप अच्छा आदमी बन सकते हैं जैसे हर आदमी के मस्तक में ये लिखा होता है कि आप अच्छे आदमी बन सकते हैं कब बनते हैं अच्छा आदमी जब अच्छा करम करता है तो अच्छा आदमी बनता है भुरा करम करता है तो भुरा आदमी बनता है एक आदमी है जो जीवन में कभी गलत नहीं बोलता गलत नहीं खाता गलत नहीं पीता गलत नहीं सोचता गलत वरताओं नहीं करता गलत चिंतन नहीं करता गलत वारता नहीं करता वो आदमी की जीवन में अच्छा होगा एक आदमी है जो हमेशा बड़ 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 बोलता है गलत बोलता है गलत चिंतन करता है उनका जीवन नरक में जाएगा तो आप के उपर है कि आप जीवन को कैसा उठाना चाहते हैं आज मैं चर्चा करूँ बीच में हमारे साहिव लोका रहे थे कि हमको बोलना कैसे ये पता नहीं होता है आज मैं बोलने पर बात करता हूँ बोला कैसे जाता है और वाणी एक ऐसा माध्यम है जो जीवन के निव तयार करता है जीवन को उपर उठाता है वाणी से ही जान सकते हैं कि आदमी कितनी गहराई तक पहुचा है और कितने चिछले पन हैं आदमी के पास वाणी में इतनी सकती है आपके बोलने में इतनी सकती है कि आदमी आपसे प्यार कर सकते हैं और आदमी आपसे वहर कर सकते हैं आप क्या चाहते हैं आप जो चाहते हैं वही आपको मिलेगा आप लोग कह रहोंगे हम्त कुदाज दुख मिलना है हमारे पास में समस्याओं को बॉंडर लगा हुआ है वह आप चाहते हैं बात करवी है लेकिन आप चाहते हैं आपने कब प्रेम चाहा है आपने कब सहयम और सा आपना करने को सोचे हैं आपने कब अपने घर में एक नए वातवरण बनाने का प्रयास किया है आपने कभी नहीं किया फिर कैसे आपको प्रेम मिलेगा कैसे आपको सम्मान मिलेगा आपने चाहा क्या चाहा कि मेरे मंजील है जो मकान है सिंगल मंजील हो जाए आपका डबल जिल मकान हो गया, आपके पास पहले साइकिल था, आपने चाहा कि मेरे पास मोटर साइकिल हो जाए, आपने महनत किया, आपके पास मोटर साइकिल हो गया, आपने चाहा मेरे बच्चे अच्छे पढ़े, आपने महनत किया, आपके बच्चे अच्छे पढ़ाई किये, अच्छ आपको मिला है। आपने चाहा आपके पास keypad मुबाईल है, आपने चाहा मेरे पास Android मुबाईल हो, टच पेड हो, आज हर व्यक्ति कों हाथों में Android मुबाईल है, आपने एक लव जगाया अपने अंदर, एक प्रेणा का स्रोत जगाया अपने अंदर, निरंतर कारिया करना खरीदना है, एक बच्चा के अंदर जुनून सवार हो जाता है, मुझे मूबाइल खरीदना है, अब क्या करता है बच्चा? रोज सौसो रुपय कठा करता है और पच्चास दिन में पाँच जार रुपय कठा कर लेता है मम्मी के पास पापा के पास जाता है और प्याण से वो प्याण से मम्मी से पापा से पैसा ले लेता है कटूता से नहीं बोलनी की कला है कटूता से नहीं हो सकता है बोलनी के बाद आतीत मैं कहा करता हूँ वाणी में इतनी सकती है कि वाणी से आप अपने घर वाले को रिजा सकते हैं आप वाणी में इतनी सकती है कि आपके घर के सारे सद्द से आपके अंकुस पे नाचेंगे बस आपका दीसा सही हो बस और दीसा गलत है और चाहे कि मैं वानी की हिसाब से मैं सब को नचा दूँ इनपॉसिबल संभव नहीं है आप यदि वानी अच्छा बोलते हैं वानी में बोलने की कला आ गई है आपको तो आपके पास जीवन की बहुत बड़ा कला है आपके पास सद्रू कबीर कहते हैं सद्द सवारे बोलिए सद्द के हाथ नपाओ एक सद्द और सदी करे एक सद्द करे घाओ आप देखे होंगे आपके ही परिवार में आपने ऐसे कटू सद्द बोला आपके बच्चे आपसे नफरत करना शुरू कर दिए आपने ऐसा कटू सब्दा बोला कि आपके माता पिता आपसे बात नहीं करना चाहते हैं आपने ऐसा कटू सब्दा बोला कि आपकी ही बहु है आपसे बात नहीं करना चाहती है वाणी एक माध्यम है वाणी ही एक ऐसा माध्यम है जो की पराया को भी अपना बनाया जा सकता है वाणी ही एक ऐसा माध्यम है जो अच्छे बोलनी की कला आ गई तो वाणी ही एक ऐसा माध्यम है जो बहुत तेज गती से और बहुत दूर तक जाती है वाज एक घर का मुख्या करीब करीब असी साल का अवस्था असी साल के अवस्था में घर के मुख्या अपने तीन बहूं को बुलाती है तीन बहूं को बुलाती है घर के मुख्या है बुढ़िया है असी साल की अवस्था है उनके घर के चावी, उनके पास है तिज़वरे की चावी, अब वो सोचती है, अब मैं अपने घर के मुख्या में अपने बहु को बना लूँ किसी बहु को, तीन बहुए में, तीनों बहुँ को बुलाई, और वो प्रस्न करती है, बेटी तुम ये बताओ, कि बहुँ दूर और बहुत तेज गती से कौन से हवाज जाती है। यह तीनों को प्रसन किया गया, एक ही प्रसना है। और इस प्रसना को उत्तर तुम सुवा बताना, तीनों को अलग-अलग कमरे में बंद कर दिये गए, तीनों से मुबाइल ले लिये गए, तीनों को कहा किसी से वारता नहीं करना है, किसी से मुबाइल में बात नहीं करना है, तुम भोजन करो और अपने अपने कमरे में चले जाओ, और चिंतन करो कि सबसे दूर और तेज गती से कौन से आवाज जाती है। बड़े बहु को बुलाती है, और बड़े बहु को पूछती है बेटी बताओ दूर तक कौन से तेजगती से आवाज जाती है बड़े बहु बोलती है मा जब सुबा सुबा का समय हो और माहोड सान तो हो तब मुसलमान भाई अल्ला हु अकबर के आवाज करते हैं लौड स्पीकर से वह आवाज बहुत तेज और दूर तक जाती है उनकी मा बोलती है सासु मा तुम बेढ़ जाओ बेटी दूसरे को बुलाती है दूसरे को पुछती है बेटी तुम बताओ उनकी मंजले बहु आती है और बोलती है मा जब सुबा सुबा महुल सान्त है तो सुबा सुबा जो कुकरुंकु की आवाज आती है उससे सारे लोग उड़ जाते हैं बहुत दूर तक जाती है वाज उनकी मा बोलती है सास्वprene, बेटी तुम भी बैठ जाओ तीसरी बात अपनी छोटी बहु को बुलाती है और पूछती है बेटी तुम बताओ दूर तक कौन से वाज जाती है उनकी छोटी बहु बोलती है मा मीठे और धीरे बोले गए सद्ध बहुं तेज गती से दूर तक जाती है मीठे और धीरे बोले गए सद्ध बहुं तेज गती से और दूर तक जाती है वो अपना कमर से तिजोरी की चाबे निकालती है और बहु को पकड़ा देती है कैसे मीठे और धीरे बोलने से तेज और दूर तक जाती है जब वाइनी में सहीम होती है तो धीरे बोलते हैं मिठे बोलते हैं लेकिन दिल में चुबनी वाले बाते बोलते हैं हर आदमी को रिजाने की बाद बोलते हैं प्रेम से बोलते हैं करणा से बोलते हैं जब सरकस वाले सरकस दिखाते हैं तो सेर को कहता है बेटा तुम बैठ जाओ सेर एक आदमी के उपर बैठता है किसी के साथ छिडखानी नहीं करता है बेटा बैठ जाओ प्रेम से समझाता है जो खुंखार जानवार है उनको अपने इसारा पर सरकास वाले प्रेम की परिभासा में नचाता है मदारी जब खेल दिखाता है तो खेल दिखाता है इंद्री सयम पर इस पर एक विशेश चर्चा एक दिन मैं करूँगा उस पर इस सारी चीजा जाएगा जब मदारी खेल दिखाता है तो खुंखार जानवार को भी लड़ाता है और कहता है बेटा बैठ जाओ बैठ जाता है वानी कही तो सयम है वानी पर सयम होने से साब जैसे जहरीले जानवर को भी जहरीले सरपको भी आदमी अपने इसारे पिना चाहता है पूरे दुनिया को आदमी अपने इसारा परना चाहता है लेकिन दुर्भाग्य कहो या सवभाग्य कहो आदमी पूरे दुनिया को अपने वस में करना चाहता है लेकिन अपने आपको अपने वस में नहीं कर पाता है अपने आपको अपने वस में नहीं कर पाता है मन के चलाए तन चले जाते सर वस जाए हम मन और तन विचली तो हो चुका है मन कहीं आउर है, तन कहीं आउर है वाणी में कुछ और निकल रहा है हमारा जीवन अस्तवेस्त है बिगडा हुआ जीवन वाणी में सियम नहीं का प्रणाम है वाणी में सियम होने से प्रेम की परिभासा बोलने से आप किसी के घर में गए और किसी के घर में गए वहां से घर के बहु निकलती है और सभी का प्रणाम करती है परणाम करके सब को ठंडा पानी पिलाती है, चाय पिलाती है, प्रेम से बात करती है, आप कहां से आए हैं, अंजान व्यक्ती है, उनसे भी प्रेम से बात करते हैं, आप कहां से आए हैं, आदर सुचक वाक्यों में बात करती है, आप कहां से आए हैं, कैसे आए हैं, प्यार से बात करती है, आप परिवार के लोग चले गएं, आप से बात करती है, मम्मी आपकी तबियत कैसे है, दिदी आपकी तबियत कैसे है, भावी आपकी तबियत कैसे है, आप जब दूर चले जाते हैं ना, आप यहां से पांसो किलिम्टर पे दूर चले जाएंगे ना, तब जब क कितने तेजगती से पहली आवाज आपके बोलने पर सयम हो बोलने पर सयम हो वाणी हे कैसा माध्यम है जो की हसते हुए को रुलाया जा सकता है और वाणी हे कैसा माध्यम है जो की रोते हुए को हसाया जा सकता है हसाया जा सकता है एक आदमी दुखी है हुआ ये कि उन्होंने एक मकान खरीदा और मकान खरीदा और मकान खरीदनी के बाद में एक सब्ता बाद उस मकान में आग लग गए लोगों ने आकर के बताया जिस मकान को आपने खरीदा था आपके बेटे ने जिस मकान को खरीदा था वह मकान में आग लग चुका है ओ घर का बुढ़ा घर का मुख्या दुखी हो जाता है वारनी ही कैसा माध्यम है न दुखी हो जाता है कुछ दिर बाद उनके बेटे आते हैं और कहते हैं पापा क्यों रो रहे हो बेटा तुमने जो मकान खरीदा था इतना पैसा लगाया था वो मकान जल करके राक हो रहा है धू धू हो रहा है इतना में कहते हैं उनका बेटा पापा उसकी चिंता मत करो मैंने सिर्फ बात किया था पैसे नहीं दिया था रजिश्टी नहीं होई थी उनके बाप के चेहरे पे मुस्कान बढ़ जाता है वाणी ही कैसा मात्यम है लेकिन गलत तरीका है तरीका भी अच्छा होना चाहिए वाणी में इतनी सक्ती है कि परिवार को जोड़ करके रखता है समाच को जोड़ करके रखता है देश को जोड़ करके रखता है राष्ट को जोड़ करके रखता है वाणी में सयम ना हो तो परिवार तूट करके बिखर जाता है घर तूट करके बिखर जाता है गाओं और देश तूट करके बट जाते हैं पूरा तबाह हो जाता है तेरे और मेरी की लड़ाईय चालू हो ज चीज है लेकिन घर टूट करके भिखरना अलग चीज है एक सिस्टम दिया जाता है भाई और भाई चार भाई हैं छे भाई हैं कुछ बात हुई समहल नहीं पा रहा है आपस में प्रेम से बांट लिए मकान को संपत्ति को घर को लेकिन आपस का प्रेम बना है कोई दिक्कत नह नहीं है मकान बटा नहीं है आदनी बट गए घर नहीं बटा है मकान नहीं बटा है आदनी बट जाते हैं एक दूसरे से प्यार के वारता नहीं होती है एक दूसरी की सिकायते चालू हो जाती है क्या हुआ यह वानी के अस्यम वानी पर स्यम चाहिए वानी स्यमी तो हो वानी सयमित हो तो मैंने कहा कि आप अपने घर के लोगों को अपने अंकुस पर कर सकते हैं वाणी अच्छा बोलने से पैसा लगता है क्या वाणी अच्छे बोलने से कि अपनी सरीर के एनरजी खतम होती है क्या वाणी जितना आप मिठा बोलेंगे आप उतने एक आदमी गया जहां एक हांथी बेचने वाला आया था और उसके पास गया और हांथी को देखता है उसके पास एक आदमी गया और हांथी के चारो और चक्कर लगाता है हांथी को देखता है बड़े ध्यान से देखता है बहुत ध्यान से देखता है सेर बेचने वाले हांथी बेचने वाले घवड़ा गए कहीं मेरे हांथी में नुखसन निकाल दे उन्हों निकिया क्या अपने जेब से एक हजार रुपय निकाला और उस व्यक्ति को पकड़ा दिया व्यक्ति गया वो पैसा लिया और घर में ले जा करके रख दिया फिर से आया फिर लैन से गोल-गोल घुम करके फिर से देखता है फिर से देखता है वो पूशता है हाथी ठीक तो है ना बेचने वाला कहता है कोई बात मुझे कुछ बात समझ में नहीं आ रही है मैं पूछना चाहता हूँ वो सोशता है कुछ नुक्स ना निकाल दे फिर अपने जेब से एक हजार निकालता है उस व्यक्ति को फिर दे देता है वो आदमी फिर पैसा लेता है घर जाता है छोड़ करके आ जाता है फिर आता है हाथी के प्रक्रीमा करता है और फिर देखता है इतना मैं पूछ पढ़ता है इतना मैं पूछ पढ़ता है कि हाथी का दात कहां पर है हाथी खाता किधर से है वो आदमी कहता है मैं जो तुमको दो हजार रुपय दिया हूँ न वो पहले लाओ वो आदमी दो हजार रुपय लेता है और पैसा जेब में रख लेता है तुमको दिखाई नहीं दे रहा है हाथी किधर से खा रहा है बोलत ही पहचानिये सावु चोर का घाट आप बोलने से पहचाने जाते हैं कि आपके अंदर कितनी श्मरन सकती है आपके अंदर कितनी गंभीरता है आपके अंदर कितनी मेचुरिटी है आपके अंदर कैसा सोच है आप क्या जानना चाह रहे हैं बोलने की कला आज आती है तब तो बोलो और बोलने की कला नहीं आती है तो घर मत तोड़ो कटूता मत बोलो नफरत भरे सब्द मत बोलो आप ज़्यादा से ज़्यादा मौर रहो मौर रहो जितना वानी चंचल होगा उतना मन चंचल होता है और जितना मन चंचल होगा उतना सरीड चंचल होगा और जितना सरीड चंचल होगा उतना जीवन अस्तवेस्त होता है इसका क्रम है जदि आप जीवन में विकास करना चाहते हैं जीवन में उत्थान करना चाहते हैं वाणी पर सयम वाणी पर सयम वाणी से आएक ऐसी मैंने पहले ही कहा वाणी इतना प्रेम से बोलो आज हमारे भारत देश मुरुद्धा स्रम बढ़ते चले जा रहे है एक क्या गारण क्या है ये नासमझ लोगों की कारण है बोलने की कला नहीं आई अधिक्ता माबाप है जो बोलने की कला नहीं जान पाए सरीर बुर्जारगनाई के अस्था आ जाती है 80 साल के अबस्था हो गई सरीर पक गए सरीर पक गए है, वाणी कटुता है आज भी बोलते हैं तो जैसे तलवार की धार की तरह बोलते है बोलने में सयम नहीं आए, क्या सिखा आपने आपने बच्चों को कितना संपत्ती दिया, ये महत्तपूर्ण नहीं रहा जाता है उस समय, आपने परिवार के लिए कितने बेल्टिंग की खड़े कर दिया, ये महत्तपूर्ण नहीं रहा जाता है महत पूर्ण रहता है आपने बच्चों को कैसा संसकार दिया है इस पर एक दिन चर्चा करेंगे कि बच्चों को संसकार कैसे दिया जाता है महत पूर्ण है आप जो चाहते हैं वो हो जाते हैं यदि आपके जीवन में आज प्रेम नहीं है तो आपने प्रेम को इस्थान ही नहीं दिया है, हकिकत तो ये चीज है यदि आपके जिवन में आज कटूता मिल रही है, आपने कटूता को इस्थान दिया है आपने किसी के पति कटू सोचा है, आपने किसी के साथ अफमानित किया है आप किसी न किसी का नुकसान किया है तो आपका नुकसान हो रहा है आप इसलिए प्रेम से बोलना सीखिए अभी सद्रु कभीर के पंक्ती सुने वाणि तो ऐसा होना चाहिए और रन को सीतल करें, आपो ही सीतल होए, सब्द कितना अच्छा है, इसको पाठ्ठे क्रमों पढ़ाया जाता था, वाड़ी तो ऐसा होना चाहिए, यदि आप बुढ़ापे में काम नहीं कर पा रहे हैं, आपके बच्चे बरदास्त कर लेंगे, आप बुढ़ापे में खाप ही नहीं पा रहे हैं, आपके बच्चे बरदास्त कर लेंगे, आपको खिलाएंगे, पिलाएंगे, आपका टट्टी पे साफ सब करेंगे, लेकिन आपके सरीर अस्वस्त है, बोल नहीं पा रहे हैं, आप चल नहीं पा रहे हैं, और बड़बड ब कभी स्थ तयार करता है आप कितने इसके लिए भी पढ़ने लिखने की जरुरत है वाणी अच्छा बोलना है वाणी मिठा बोलना है वाणी सयमित बोलना है वाणी कटू रहित बोलना है वाणी में मिठास हो अम्रित घोला हुआ माणी हो वाणी में कटूता ना हो इसके लिए पढ़ने लिखने की जरुरत है जब निंदा और चुगली करने के लिए पढ़ने लिखने की जरुरत नहीं तो अच्छे वाने बोलने के लिए क्यों पढ़ने लिखने की जरुरत है कुछ लोग करते हैं पापा तुमको बोलने का परणाम कब मिला और कब गया पता भी नहीं लेकिन आप अच्छे जीवन तो जी रहे हैं लेकिन अभी समाधान का पल्ला भारी नहीं है समस्याओं की पल्ला भारी है तो अभी आप ने पूर्वों में भी गलत कर्म नहीं किये हैं तो आज जो आप करेंगे नहीं आज जो आपको कर्म मिलेगा उसका समाधान का पला भारी नहीं होगा तो वही समस्य बन जाएगी आपके लिए इसलिए जिसके जीवन में कभी अन्होनी हो गया कभी आपने कटूता बोल दिया कभी आपने बहु को कटू बोला कभी आपने ससुर को कटू बोला तो आप उसके लिए परसान मत होई आपके पास समस्या का समाधान है अब जीवन की सुरुवात आपको करना है मैंने पहले ही कहा आपका बेस है ये बेस वाणी का बोलना एक स्टार्टिंग है जीवन का वाणी के बोलने के अधार पर जान जाते हैं कि आदमी कैसा होगा और वाणी आप अच्छे बोलते हैं वाणी प्रेम से बोलते हैं तो समझ जाएंगे कि वाणी गंभीर है इनकी वाणी में शब्दों में जान होना चाहिए जो आदमी बहुत बोलते हैं उनकी वानी हलकी हो जाती है जो वानी बरबर बरबर करके बोलते हैं उनकी वानी हलकी हो जाती है इसलिए मैंने कहा कम बोलो धीरे बोलो मीठे बोलो प्रेम से बोलो सयमिद बोलो तो आपकी वानी में वजनदार होगा आप इतना ही बोले कि आपके बहु आपका सम्मान कर सके आप इतना ही बोले कि आपके सासु माँ आपके ससुर जी आपके दादा दादी आपका सम्मान कर सके और हम क्या करते हैं सद्रु कबीर ने कहा है बोलत बोलत बाड़ो विकारा सद्रु कबीर ने आऊ रही कहा है मिली ही संत वचनत हुई कहिए मिली ही असंत मौन होई रही है सद्रु कबीर के वाणियों में इतनी अच्छी मिठास भरा हुआ है जिसको हम पीना चाहे तो जीवन तर जाएगा और सद्रु कबीर ही नहीं इस दुनिया के बहुं सारे महापूरुस है जिनके एक एक वाणियों के एक एक पंग्ति को ले करके जीवन में हम तब्दील कर सकते हैं जीवन के नक्से बदल सकते हैं हमारा चलना, हमारा खाना, हमारा पीना, हमारा बोलना, हमारा देखना हमारा सुना हमारा सोना हमारा जागना हर चीज हमारा पूजनी हो जाएगा हर चीज पूजनी हो जाएगा आज क्या है आज हर हम जगा अपमान फोकरे खा रहे हैं आज हर जगा से हम त्रिश्कृत होते जा रहे हैं क्यों हो रहे हैं मैंने पहले ही कहा अपने कर्मों की कमाई है अपने करमों की कमाई है वाणी पर सयम वाणी में आप जितना सयमित रहेंगे उतने आप अपने माता पिता से सम्मान पाएंगे इसलिए कहीं भी मेडिटिशन स्वीर लगता है ध्यान स्वीर लगता है या विपसना कराया जाता है तो प्रत्थम गेट में इस्टार्ट में ही लिखा रहता है स्पून रूप शे मौन का पालन करें जब तक वानी स्यमित नहीं होगा तब तक आपके आँखे स्यमित नहीं होगा तब तक आपके जिब्यत स्यमित नहीं होगा तब तक आपके हाथ सयमित नहीं होंगे तब तक आपके पैर सयमित नहीं होंगे आपका पूरा सरीर बोलेगा मैं कहा करता हूँ कि आदमी जब बोलता है तो बोलता है और नई बोलता है तब भी बोलता है साथ एक बार कहा था लेकिन एक बार फिर से कहा दूँ मैं वार्णी सयम पर आया हूं बोलने पर तो जब वार्णी बोलते हैं आदमी तब तो बोलता ही है और नई बोलता है तब भी बोलता है आदमी के आँखे बोलती है जब आदमी किसी के साथ वे विरोत की बाते आ जाती है तो उनके आँख में वानी से बोलने ही रहा है लेकिन आँख ऐसे फाड़ करके देखता है तो लगता है जान जाते हैं आदमें घुसा रहा है इनसे बात करना ठीक नहीं उनके चेहरे बोलते हैं जब आप अक्रोस हो जाए क्रोध में आ जाए उनके चेहरे तमस आजाएंगे, उनके चेहरे में लालीमा आजाएगी, पूरा एकदम आख प्रोज से आप भर जाएंगे, उनका चेहरा बोलेगा, उनके आख बोलेगा, आप मौन हैं पर आपका चेहरा बोल रहा है, आप मौन हैं, आपका बाल कटिन बोलता है, कैसे बाल कट वकर लेते हैं इधार उदार तो कहते हैं लड़का कोई फैसन पसंद है पैसन पसंद है जब आदेमी बोलना तो बंद कर दिया लेकिन उसका बाल कटिन बोलता है आपका पहना कप्ड़ा पहना बोलता है एक सधारन सी बात है एक सभ्यता है एक परंपरा है कि हिंदू परंपरा में भारती परंपरा में एक सभ्य धंग से कपड़ा पहनना एक हिंदू परंपरा का एक सवगात है लेकिन आज क्या हो रहा है एक जबाना था जब महत्मा गांधी के समय एक ऐसी इस्तिती थी कि आदमी को कपड़ा पहनने के लिए कपड़े नहीं थे तब आदमी अर्धनगना रहते थे कपड़ा नहीं पहनते थे कस्तुर्बा बाई ने एक लोगों से मिलने के लिए योजना किया और गाउं गाउं में जाकर के मिलना शुरू किया तो लोग एकक करके मिलने आते कपड़े नहीं है इसलिए हम लोग उसी कपड़े को बदल बदल करके पहन करके एकक करके आप से मिलने आते हैं एक गरीबी के वजह से आदमी के पास तन ढगने का कपड़ा नहीं था आज आदमी के पास अमेरी के वजह से तन ढगने का कपड़ा नहीं है उनका कपड़ा पहन पarnya पशन रहिवा हुए उनकी कपड़ा पहनना बोलता है। आप अपने बच्य को कैसा कपड़ा पहनाते हैं। आप लुगों से निवेधन करूंगा हर क्रिया कलाप आदमी का बदलता है चोटे-चोटे बच्चे नहीं जानते कैसे कपड़ा पहनना है उनको सुरु से चड़ा दिये जीन्स, टाउजर, टीसल्ट क्यों आप ऐसे कपड़े पहनाती है उनका कपड़ा पहनावा बोलता है कपड़ा पहनावा बोलता है कि ये आदमी को वही चीज फैसन पसंद है क्यों हम अंग प्रदर्सन करें अंग प्रदर्सन की जुरूरत नहीं है आपका वाणी बोलता है वाणी से मौर रहते हैं तो आखे बोलती है आखे से मौर रहते हैं तो चेहरा बोलता है, चेहरा से मौर रहते हैं, तो बाल बोलता है, बाल से मौर रहते हैं, तो कपड़े बोलता है, और कपड़े से मौर रहते हैं, आपका घर बोलता है, आप किसी के घर में गए, आपका घर सजाधा जा है, घर सापसुत्रा दिख रहा है, तब लोग कहते हैं मिख्यां बिन बिना रही है गंदगी की बदो आ रही है आप गलती से कीचन में चले गए सुबा का कब चाई पिया हुआ है बरतर नहीं बन जा है साम तक पड़ा है बड़े लोगों की घर की इस्तिती है रात्री में भोजन किया है बरतर पड़ा है सुबह तक मक्या बिन बिना रही है वहां से भोजन में जो सड़न है वो बदबु आ रही है उसका जो गंदगी हो फैलता चला जा रहा है ये बड़े घर के नक्से हैं अधिक्तम बड़े घरों में हम लोगों को जाना होता है कौन मांजेगे बरतन बरतन अपना नहीं मांसकते बाई आएगी तब बरतन मांजेगे बरतन में जो गंदगी हो बदबु आ रही है आप गलती से उनके टाइलेट पे चले गए बातरूम में चले गए बच्चे सुबह के इसनान किया है कपड़ा नहीं धूला है साम को पांच बज गया आपको पता चल जाता है इनके घर की लोगों को सापसुत्रा पसंद नहीं है आदमी माउन है उनका घर बोल रहा है आदमी माउन है उनका घर बोल रहा है वानी पर सयम और वानी में सियम होगा तो हमारे आखे में सियम होगी चेहरे पे सियम होगा देखना सियम, बोलना सियम, खाना सियम, पीना सियम हर क्रिया कलाब सियमित होगा इसलिए करना क्या है हमको वानी पर सियम पूर्ण रूप से सियम की जोगत है आप यदि हितकर बोलते हैं, प्रीकर बोलते हैं, मधुकर बोलते हैं, तो आपके बच्चे आपको सम्मान करेंगे, आपके नाती पोते आपको सम्मान करेंगे, और आप बड़ बड़ के बोलना सुरू कर दिये, हितकर प्रीकर नहीं बोले, कटू वचन बोलना सुरू कर दिय आप कमा करके चार-पांच करोड की संपत्ती भी दे देंगे पर भी आपके बच्चे, आपके नातिपोते आपके पास बैठना नहीं चाहेंगे कोई कहेंगे तुम अपने दादा के पास जा करके बैठो वो बुढ़ा के पास नहीं जाँगो जाओ तो बड़ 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 शुरू कर देता है वो आपके बच्चे आपके पास नहीं बैठना चाहेंगे उनके पास बैठो तो चालू हो जाता है महाभारत पुरान ये ऐसे हैं वो ऐसे हैं ऐसे हैं सिकायते चालू हो जाती है क्या करना है आपको सद्रु कबीर साहब कहते हैं सब्द सवारे बोल ये सद्द के हाथ न पाओ एक सब्द औस धी करे एक सब्द करे गाओ राजा भरतरी को एक सब्द की चोट पड़ा राजा भरतरी वैराग के धारन कर लिया और पूरे विश्व में प्रसिद्ध हो गया यदि उनको सब्द की चोट नहीं लगता तो आज पूरे विश्व में प्रसिद्ध नहीं होता राजा भरतरी एक सब्द है जो घाओ कर जाता है लोग कहते हैं मैं आज से बीस साल पहले मेरे भाई ने ऐसे मुझे कहा था भला उसने ऐसा क्यों कहा होगा बीस साल में बीस कलंडर बदल करके फेक देते हैं लेकिन एक सब्द उन्होंने बोला थो घाओ कर गया है बीस साल हो गया सब्द आज भी चूब रहा है वाणी निकल जाती है लेकिन वाणी रुक जाती है वाणी आपके सब्दों से निकलती है लेकिन किसी के दिल में जाकर के रुक जाती है और आपने अच्छे वाणी का प्रयोग किया है तो जहां भी जाएगा जिस जगह भी जाएगा वाणी का यस फैल आएगा आपके बारे में चर्चा करेगा और आपने कटू बोल दिया कडवाहट बोल दिया तो आपके मुख से तो वाने निकल गई लेकू उनके दिल में घाव कर गया वो जब तक जियेगा जब जब आपके बारे में चर्चा होगी जब जब आपको देखेगा तो कहेगा वाद में ठीक नहीं है कटू बोलता है वाद में ठीक नहीं है वो निंदा करता है वाद में ठीक नहीं है चुगली करता है मेरे समय पूरा हो गया फिर इस पर और चर्चा करेंगे इसलिए सद्रू कबीर साहब कहते हैं सब्द समारे बोलिए सब्द के हाथ न पाओ एक सब्द आउस धी करें एक सब्द करेगाओ मुलिये सब गुरु देव की जै